से बने हों, यौगिक शब्द कहलाते हैं। जैसे विद्या प्लस आलय, विद्यालय, राज प्लस भवन, राजभवन। फिर है ग नंबर, योगरूढ़ शब्द। जिन शब्दों की बनावट तो यौगिक शब्दों की तरह होती है, लेकिन वे एक विशेष अर्थ में प्रयोग किए जाते हैं, उन्हें योगरूढ़ शब्द कहते हैं। जैसे चक्रधर का अर्थ चक्र धारण करने वाला विष्णु, विषधर यानी महादेव। अब आता है आपका तीसरा नंबर, प्रयोग के आधार पर दो भागों में बांटा गया है, विकारी और अविकारी। विकारी शब्द वे शब्द जिनके रूप में लिंग, वचन, कारक आदि के कारण विकार या परिवर्तन होता है, उन्हें विकारी शब्द कहते हैं। ये संख्या में चार हैं, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया। फिर अविकारी शब्द <clears throat> वाक्य में प्रयोग करते समय जिन शब्दों में कोई विकार या बदलाव नहीं होता उन्हें अविकारी शब्द कहते हैं। ये भी संख्या में चार हैं, क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मय आदि बोधक। इसके बाद आता है बेटा चौथा पॉइंट, उत्पत्ति के आधार पर चार भेद होते हैं, तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशी। क नंबर तत्सम शब्द, संस्कृत के वे शब्द जो हिंदी में ज्यों के त्यों प्रयोग किए जाते हैं तत्सम शब्द कहलाते हैं, जैसे दुग्ध, घृत, नृत्य आदि। ख नंबर तद्भव, संस्कृत के वे शब्द होते हैं जो हिंदी में बदले हुए रूप में प्रयोग होते हैं, तद्भव शब्द कहलाते हैं, जैसे दुग्ध, घी, नाच आदि। देशज शब्द, देश प्लस ज यानी देश में जन्मा, जो शब्द देश के विभिन्न प्रदेशों में, जो शब्द देश के, जो शब्द देश के विभिन्न प्रदेशों में प्रचलित बोलचाल की भाषा की भाषा से हिंदी में आए हैं उन्हें देशज शब्द कहते हैं, जैसे पगड़ी, थैला, चारपाई, डिबिया आदि। विदेशी शब्द, विभिन्न विदेशी भाषाओं से आकर हिंदी में प्रयोग होने वाले शब्द विदेशी शब्द कहलाते हैं, जैसे स्कूल, रेडियो, दुकान, चाकू आदि। इसमें बेटा आपके लिए आज होमवर्क है, आप कार्य पूर्ण करेंगे। सबसे पहले कार्य पूर्ण करें और पार्ट तीन याद करें। पार्ट तीन याद करें, कल टेस्ट लूँगी, कल पार्ट तीन का टेस्ट होगा।